संक्रमण रोकने के लिए एक अच्छी पहल। दाढ़ी कटिंग करवाना है तो दर्ज कराना होगा आधार कार्ड नंबर। कपड़ा नहीं, पेपर का उपयोग। मोबाइल नंबर भी कराना होगा दर्ज। ग्राहक को मोबाइल पर देते हैं सूचना। आधार नंबर आम आदमी की डिजिटल पहचान हो गई है। हर सरकारी व निजी दस्तावेजों के साथ आधार को जोड़ा जाना जरूरी हो गया है। लेकिन कोरोना के संकट के दौरान अब संक्रमण से बचने के साथ आने जाने वाले की पहचान साबित करने के लिए भी आधार जरूरी हो गया है। हेयर सैलून की दुकान पर भी दाढ़ी कटिंग बनवाने के लिए भी अब आधार की जरूरत होगी। यह अनोखा कारनामा मंडे स्थित हेयर सैलून के संचालक रवि सैन ने निकाला है। उनकी दुकान पर आने वाले हर ग्राहक की जानकारी अपने रजिस्टर में दर्ज कर रहे हैं। साथ ही आधार नंबर करते हैं दर्ज। माता मंदिर स्थित हेयर सैलून के संचालक रवि सेन ने बताया कि लॉकडाउन के बाद से ही दुकान बंद थी। सैलून खोलने के आदेश आने के बाद काम शुरू किया गया है। दुकान पर आने वाले ग्राहकों में अधिकतर की पहचान मुश्किल से होती है, इसलिए आधार नंबर और मोबाइल नंबर दर्ज करना शुरू कर दिया है। दुकान पर आने वाले ग्राहक की पहचान के लिए यह पहल शुरू की है ताकि कभी प्रशासन या पुलिस को जरूरत पड़े तो उन्हें उपलब्ध करा दिया जाएगा। इससे संक्रमण रोकने के लिए भी एक पहल माना जा सकता है। इसी तरह की पहल सभी दुकानदारों को करना चाहिए ताकि संक्रमण से स्वयं व ग्राहकों को बचा सके। भीड़ बढ़ने से रोकने और सोशल डिस्टेंस का पालन करने के लिए ग्राहकों को वापस भेज दिया जाता है। जब जगह खाली होती है तो कटिंग व शेविंग करने के लिए अपने मोबाइल से फोन कर बुला लेते हैं। इससे सोशल डिस्टेंस का पालन भी हो रहा है और ग्राहकों को भी संक्रमण से बचाया जा रहा है। इस तरह की पहल के बाद क्षेत्र के लोग दुकानदार की इस पहल की सराहना कर रहे हैं। लोग भी संक्रमण के प्रति जागरूक हो रहे हैं।
शंकर सेन।
रवि जी क्या किस तरह से आप सैलून चला रहे हैं?
सैलून ये सोशल डिस्टेंसिंग का पालन, मास्क लगाना और ये कपड़ा नहीं लगाना और तो कपड़ा अपने लेके आओ, आधार नंबर, मोबाइल नंबर, ये सब नोट करना पड़ता है।
हर ग्राहक के आधार नंबर वगैरह नोट कर रहे हैं आप?
हाँ हर हर ग्राहक का आधार नंबर और मोबाइल नंबर नोट करना।
सोशल डिस्टेंस का किस तरह पालन कर रहे हैं?
सोशल डिस्टेंस का फुल पालन है, एक मीटर की दूरी बना के।